Hello and welcome back दोस्तों, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का विषय हम हमारा question bank को कवर कर रहे हैं जो class 11th के लिए है। आप लोगों का सभी का टाइम टेबल आ गया है जो कि मार्च में आपकी एग्ज़ाम होनी है और अप्रैल तक आपकी एग्ज़ाम चलनी है 9वीं से 11वीं तक के। तो विशेष हम 11वीं की तैयारी करवा रहे हैं। अभी इस 11वीं की तैयारी में हम आपको question bank कवर करवा रहे हैं। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज हम इकाई छः का जो पढ़ने वाले हैं ऊष्मागतिकी, इस ऊष्मागतिकी में हम पढ़ने वाले हैं कि ऊष्मागतिकी चैप्टर है, इसके अंदर से कितना आने वाला है टोटल। तो यहाँ पर दो अंक के विकल्प आने वाले हैं, एक चार अंक का क्वेश्चन आने वाला है, तो टोटल मिला के आपके छः अंक के आपके आने वाले हैं इस अध्याय में से। तो मैं question bank को संपूर्ण आपको सॉल्यूशन के साथ कवर करवाने वाला हूँ। आपका टाइम टेबल यदि देखना हो तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, या फिर हमारी प्लेलिस्ट में जाकर भी आप आसानी से हमारे चैनल के माध्यम से वो पूरा का पूरा टाइम टेबल आप देख सकते हैं और इसी प्रकार के रोचक वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो हम पहले वाले प्रश्न को पढ़ते हैं जो एक अंक के वैकल्पिक प्रश्न है। प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षार की उदासीनीकरण ऊष्मा का मान सत्तावन पॉइंट जीरो किलो जूल है। यदि जीरो पॉइंट पाँच मोल और एच एन ओ थ्री विलयन को बीस जीरो पॉइंट बीस या दो zero mole N A O H sodium hydroxide विलयन डाल दिया जाए तो निकाली गई ऊष्मा की मात्रा कितनी रहेगी? तो इसकी रहेगी ग्यारह पॉइंट चार जीरो किलो जूल इसकी ऊष्मा की मात्रा रहेगी। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से एंथैल्पी का मान सदैव ऋणात्मक होगा, तो इसका बी वाला ऑप्शन रहेगा, जो जल जाती है वह है एंथैल्पी और एंथैल्पी को डेल एच से हम प्रदर्शित करते हैं। प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षार की उदासीनीकरण ऊष्मा का मान कितना होता है? तो इसका सी वाला ऑप्शन रहेगा माइनस का सत्तावन पॉइंट बत्तीस किलो जूल या दो तीन तीन दो kilo joule. Zero point दो पॉइंट जीरो ग्राम मीथेन दहन पर पच्चीस किलो कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो मीथेन दहन की ऊष्मा कितनी होगी? तो ये दो सौ किलो कैलोरी इसकी ऊष्मा रहेगी। अगला वाला देखते हैं, पांचवा वाला ऑब्जेक्टिव आपका अभिक्रिया सी एस जो कि सॉलिड है और two S C S two में ऊष्मा परिवर्तन क्या कहलाती है? तो ऊष्मा परिवर्तन संभवन ऊष्मा जो परिवर्तन होती है वो जब एंथैल्पी एच हो, दाब पी हो, आयतन वी हो, आंतरिक ऊर्जा वी, तो इनके बीच का संबंध क्या होता है? तो ये एंथैल्पी का सूत्र है एच बराबर यू प्लस पी वी, जो वी और पी लिया है आदर्श गैस समीकरण से लिया गया है। स्वतः परिवर्तन प्रक्रम में तंत्र में होता है, कोई ऊर्जा परिवर्तन नहीं होता है, मुक्त ऊर्जा के मान में कमी होती है, एंट्रोपी में अवनमन होता है और आंतरिक ऊर्जा के मान में वृद्धि होती है, तो मुक्त ऊर्जा में के मान में कमी होती है। अगला वाला देखते हैं, रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो बी वाला सही है, D del Q equal zero. स्थिर ताप पर अभिक्रिया की ऊष्मा होती है E P minus E R, तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन रहेगा आपका H P minus H R, जो कि एंथैल्पी में परिवर्तन दाब और उसके नियतांक में परिवर्तन रहेगा। यदि दसवां वाला पढ़ते हैं, यदि बी की एंथैल्पी ए से अधिक हो तो अभिक्रिया ए बी होगी, तो वो अभिक्रिया रहेगी आपकी उष्मा शोषी अभिक्रिया रहेगी। निम्नलिखित में से कौन सा उष्मागतिकी फलन अवस्था फलन है? तो इसका कार्य उष्मा फलन है। अब हम आपके रिक्त स्थान की पूर्ति करते हैं। तो यहाँ पर आपके कितने रिक्त स्थान, दस रिक्त स्थान, ग्यारह रिक्त स्थान दिए गए हैं। तो ये भी आपके एक अंक में पूछे जाते हैं और हमारे वीडियो के माध्यम से हम संपूर्ण आपकी इकाई कवर करवा रहे हैं। इकाई वार जो ऑब्जेक्टिवली प्रश्न चल रहे हैं उनको आपको कवर करवा के बता रहे हैं। तो पहला वाला, जब पदार्थ तथा ऊर्जा की विनिमय बाहरी स्थान से नहीं होता है तो निकाय को खालिस्तान कहते हैं, तो वह निकाय विलगित निकाय कहलाता है। तो इसका ऑब्जेक्टिव का रिक्त स्थान रहेगा विलगित। फिर अगला वाला देखते हैं कि बर्फ, जो बर्फ रहती है वह जल में पिघलने पर एंट्रोपी खालिस्तान होती है। तो बर्फ की एंट्रोपी सदैव कैसी रहेगी? तो आपको लिखना है इसका धनात्मक। फिर अगला देखते हैं तीसरा वाला, आदर्श गैस में दो मोल निर्वात में स्वतः प्रसारित होते हैं तो किया गया कार्य खालिस्तान जूल बराबर होता है। तो किया गया कार्य शून्य के बराबर होता है। आप लिख सकते हैं इसका आंसर शून्य जूल। अगला वाला देखते हैं छठा वाला, पांचवा वाला, पहले हम चौथा वाला कवर करते हैं। पी क्यू, यहाँ पर रहेगा आपका पी क्यू बराबर क्यू वी प्लस, तो यहाँ पर आपका रहेगा डेल एन आर टी, इसका समीकरण पूर्ण होगा डेल एन आर टी, ये आपका सूत्र रहेगा। अब हम पांचवा वाला देखते हैं, स्थिर ताप पर मोलो मोलर उष्मागतिकी का मान स्थिर ताप पर मोल उष्मागति से सदैव खालिस्तान होता है, तो यहाँ रहेगा अधिक अधिक। अगला देखते हैं, पदार्थ के एक मोल का मानक अवस्था पर अपने अवयवी तत्व में बनने पर होने वाले एंथैल्पी परिवर्तन खालिस्तान कहलाते हैं, तो मानक संभवन उष्मा ये कहलाते हैं। तो इसका आंसर रहेगा मानक संभवन उष्मा उष्मा। अगला वाला, एंट्रोपी की इकाई कहलाती है, तो एंट्रोपी की इकाई आपकी जूल किलो, मतलब जूल पे मतलब जूल प्रति किलो मोल प्रति इनवर्स, यानी कि इसको लिखने का तरीका यदि आप इस प्रकार से लिखेंगे तो आपका रहेगा, मैं लिख के बता देता हूँ आपको, जे के इनवर्स मोल इनवर्स, ये इस प्रकार से आप इसको लिखना है, या फिर आपको लिखना है तो जूल प्रति कैलोरी और प्रति मोल, ऐसा आपको हिंदी में लिखना है। अगला देखते हैं, एंट्रोपी तंत्र की खालिस्तान की माप होती है, तो एंट्रोपी तंत्र की माप अवस्था में होती है, है ना। तो ये हम आपका आंसर प्रोवाइड कर रहे हैं अवस्थाएँ, तो यह अवस्था लिख सकते हैं इसका आंसर।
अवस्था। अगला वाला देखते हैं, नवा वाला, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार की उदासीनीकरण उष्मा का मान खालिस्तान होता है। तो जो प्रबल अम्ल रहते हैं और प्रबल क्षार रहते हैं उसकी उदासीनीकरण उष्मा का मान आपका रहेगा माइनस का सत्तावन किलो कैलोरी। हम्म, ये आपका आंसर रहेगा नवे वाले का, माइनस का सत्तावन किलो कैलोरी। फिर अगला देखते हैं दसवां वाला, किसी विलगित निकाय की कुल ऊर्जा खालिस्तान रहती है। इसका दो तरह से लिख सकते हैं, या तो आप इसमें दिया गया है स्थिर, तो आप स्थिर भी लिख सकते हैं, या फिर आप इसका नियत भी लिख सकते हैं, नियत। अगला, किसी पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा दाब व आयतन का गुणनफल योग, गुणनफलों का योग खालिस्तान कहलाता है, वो कहलाता है आपका एंथैल्पी, एंथैल्पी कहलाता है। अब हम इनके चार अंक के जो प्रश्न दिए गए हैं उनको मैं आपको कवर करवाने वाला हूं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। वीडियो के अंत तक बने रहें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी प्रकार के वीडियो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिलेंगे। तो देखें आप अगले प्रश्नों के सॉल्यूशन। तो आपका फर्स्ट वाला क्वेश्चन है कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि एक गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, नाइट्रस ऑक्साइड गैस है और एन टू ओ फोर ये भी आपकी डाई ऑक्साइड पेंटा ऑक्साइड जो कि आपकी गैस है का विचरण एंथैल्पी क्रमशः, क्रमशः मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड की 110 है, फिर तीन सौ तिरानवे है, फिर इक्यासी और 9.7 किलो जूल मोल इनवर्स या प्रति इनवर्स अभिक्रिया। तो ये आपकी अभिक्रिया दी है, तो इसकी एच एंथैल्पी का मान हमें ज्ञात करना है। यहाँ पर हम देख के बता रहे हैं आपको कि ये वाला मान आपका उत्पाद रहेगा और ये कारक रहेगा और ये उत्पाद प्राप्त करेगा। तो यहाँ पर आपकी अभिक्रिया के माध्यम से हमने एक फार्मूला जो कि एंथैल्पी का आपका फार्मूला होता है कि डेल आर एच बराबर जो नाइट्रोजन की, फिर यहाँ पर आपको कार्बन डाइऑक्साइड की, फिर नाइट्रस ऑक्साइड की, फिर कार्बन मोनोऑक्साइड की, ये सब दिए, सभी को आपको जोड़ के बताना है। तो उत्पाद और क्रियाकारक, तो उत्पाद में से क्रियाकारक को हम घटा दें, तो क्रमशः इनके मान दिए गए हैं। यहाँ सूत्र के माध्यम से इन मान को हमने फॉर्मूले में पुट कर दिया है और जो माइनस वाले चिन्ह थे उनको जोड़ने के बाद हमारी एंथैल्पी प्राप्त हुई माइनस के साथ सात सौ सतहत्तर पॉइंट सात किलो जूल मोल। ये हमारी रिएक्शन करने के बाद अभिक्रिया में एंथैल्पी प्राप्त हुई। अगला वाला देखते हैं, यहाँ पर दूसरा वाला प्रश्न दिया गया है आपका कि निम्नलिखित आंकड़ों में C H three O H I की मानक विचरण एंथैल्पी का मान कितना होता है। ये रिएक्शन दी हुई है हमारी, इनमें सारे के सारे मान दिए गए हैं, इन मान को हम फॉर्मूले के माध्यम में पुट करेंगे और सारा आंसर लेके आएंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं ग्रेफाइट, ग्रेफाइट दिया हुआ है सी, और यहाँ पर आपकी एंथैल्पी माइनस का तीन सौ तिरानवे किलो जूल मोल इनवर्स दी हुई है। सूत्र के माध्यम में हम सब मान पुट करेंगे, जैसे Two into F H zero और इन पर जो मान रखने के बाद हमें जो प्राप्त हुआ रिएक्शन ये। अब इसकी वैकल्पिक विधि देख लेते हैं, दोनों विधि से करके बताया है। तो C H three O H बनाने के उत्पाद में अभिक्रिया सी एक ग्रेफाइड है तो टू एच हाफ़ गैस जो है आपका और सी एच थ्री। यहाँ समीकरण के माध्यम से हमने दो का इसमें मल्टीप्लाई किया और ये आपका समीकरण। अब हम तीसरा वाला प्रश्न देखते हैं। तीसरे वाले प्रश्न में दिया गया है चार अंक का मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपका हेस का नियम। तो हेस के नियम में बताया गया है कि हेस का स्थिर उष्मा संकलन नियम, हेस ने इस नियम का प्रतिपादन सन 1840 में किया था। इसके अनुसार यदि कोई रासायनिक परिवर्तन दो या दो से अधिक विधियों द्वारा एक या एक से अधिक पदों में किया जा सके, मतलब विधि दो हो सकती है और पद ही एक लेना है आपको, तो संपूर्ण परिवर्तन में उत्पन्न अवस्था अवशोषित उष्मा की अवस्था अवशोषित उष्मा की मात्रा समान स्थिर होती है, चाहे वह परिवर्तन किसी भी विधि द्वारा प्राप्त हो सके। यह नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, ना तो ऊर्जा को उत्पन्न किया जा सकता और ना ही नष्ट। अब इसके बारे में बताया गया है कि मान लो ए को जेड में परिवर्तन करना, तो पहली विधि से सीधा देखते हैं, दूसरी विधि की इकाई में व्यक्त करके बता देते हैं। तो यहाँ पर हेस ने बताया है कि जिसमें Q1 calorie सीधे परिवर्तन की मुक्त उष्मा है, तो यहाँ से हम देखते हैं Q1, तो ये Q1 है और Q2 है। जैसे यहाँ से स्टार्ट किया तो उष्मा की मात्रा A, A से B, B से C और C से Z तक, फिर Z से सीधा Q2 बनकर वो A के पास पास प्राप्त हो गई। तो यह हेस के नियम के अनुसार एंथैल्पी में योग के बराबर बताया गया। तो कुल Q1, Q2 और Q3 तीनों बराबर होंगे, ये आपका हेस का नियम बता रहा है। उदाहरण के लिए ये जल का उदाहरण इसमें दिया गया। अब चौथा वाला प्रश्न देखते हैं कि प्रबल अम्ल, क्योंकि इस पार्ट में से चार अंक के प्रश्न आएंगे तो थोड़े लेंथी प्रश्न तो आने वाले हैं। प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार की उदासीनीकरण उष्मा का मान सदैव माइनस का तेरह पॉइंट सात किलो कैलोरी होता है, समझाइए। तो प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षार उदासीनीकरण का फलस्वरूप सदैव एक ही अभिक्रिया है। अच्छा, यहाँ पर H plus व OH जो आपका माइनस है, इसमें आपको H टू ओ एंथैल्पी का मान दिया गया है यहाँ पर, और N A O H C L करा, तो सदैव उष्मा इसमें क्या रहती है, नियत रहती है। यहाँ तेरह पॉइंट सात किलो कैलोरी है। दुर्बल अम्ल एवं प्रबल की उदासीनीकरण उष्मा का मान कम होता है, क्योंकि निकलने वाली उष्मा का कुछ भाग दुर्बल अम्ल या दुर्बल क्षार का पूर्ण वियोजित करने पर खर्च हो जाती है। परिणाम स्वरूप दुर्बल अम्ल एवं दुर्बल क्षार प्रबल अम्ल का उदासीनीकरण करने के प्राप्त प्राप्त होता है। अब एंट्रोपी क्या है, इसकी भौतिक सार्थकता बताइए या समझाइए। तो एंट्रोपी, तो एंट्रोपी उष्मागतिकी में एंट्रोपी एक भौतिक राशि है जो सीधे मापी नहीं जा सकती बल्कि इसकी गणना की जाती है, निकाला जा सकता है। इसका प्रतीक पाँच है। निकाय की कुल ऊर्जा का वह भाग जिसके उपयोग में लाया जा सकता है इस उसे निकाय की एंट्रोपी कहते हैं। अब भौतिक सार्थकता इसकी बताई गई है कि एंट्रोपी को दाब या ताप की तरह भौतिक स्वरूप अनुभव किया जा सकता है, इसलिए यथार्थ प्राकृतिक में उतना कठिन होता है। किसी भी पदार्थ की एंट्रोपी में परिवर्तन D S D Q I T से अवशोषित किया जा सकता है, निष्कासित किया जा सकता है। उष्मा जो आपकी दी गई है वो एंट्रोपी में परिवर्तन डी एस परम ताप को स्पष्ट करता है और गुणनफल होता है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के किसी भी पिंड की स्थिति ऊर्जा द्रव्यमान तथा किसी भी शून्य तल की ऊंचाई के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती या समानुपाती होता है। अब छठा वाला क्वेश्चन आपका दिया गया है, तो छठे वाले क्वेश्चन में निम्नलिखित पर आपको टिप्पणी बतानी है। यहाँ पर मानक विचरण एंथैल्पी, नंबर दो में आबंधन एंथैल्पी, नंबर तीन में अभिक्रिया की मानक एंथैल्पी, नंबर चार में अवस्था फलन और नंबर पाँच में उत्तीर्ण गहन उष्मा। तो यहाँ पर मानक विचलन एंथैल्पी तत्व की मानक अवस्था में उनकी एंथैल्पी के शून्य माना जा सकता है। यौगिक के विचरण एंथैल्पी सदैव ऋणात्मक होती है। अब यहाँ पर पहला वाला हो गया, फिर आबंधन एंथैल्पी। तो आबंधन एंथैल्पी आपकी बंद आपकी बंद एंथैल्पी, जो बंद एंथैल्पी होती है किसी भी यौगिक के दो अणुओं अधिक परमाणु से मिलकर बने होते हैं और दो परमाणु के मध्य बंध कोण बनने की कुछ ऊर्जा उत्सर्जन होती है। इसके विपरीत परमाणु के मध्य किन्हीं भी दो बंध को तोड़ने में ऊर्जा की आवश्यकता लगती है। वो द्विक परमाणु, इसकी परिभाषा देखते हैं। द्विक परमाणु अणुओं यौगिक के एक मोल को वियोजित करने या विघटित करने के लिए आवश्यक उत्सर्जकों का बंध एवं बंध वियोजन बॉन्ड कहा जाता है। दूसरे शब्द में किसी भी द्विक परमाणु अणु में यौगिक मोल अपने अवयव तथा परमाणु में वियोजित करने करते हुए एंथैल्पी के परिवर्तन को बंध वियोजन एंथैल्पी कहते हैं। इसी प्रकार तीसरे वाले का भी आपका पूरा का पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड हमने कर दिया। अब चौथा वाला अवस्था फलन, तो अवस्था फलन दो परिवर्तन के संबंध को बताता है। गैस का आयतन में निम्नलिखित से परिवर्तन हो सकता है, जैसे वी आयतन हो गया और आर टी इसकी एक आदर्श गैस हो गई और इस पर दाब पी लगा तो एक मोल में गैस के लिए परिवर्तन ताप टी, दाब टी, आयतन वी इस प्रकार से बताया गया है। अब यहाँ पर वितरित विस्तरण गहन गुणन, ये आपका दो अंक का प्रश्न, ये चार अंक में दिया गया। अब व्युत्पत्ति कीजिए, ये आपका एंथैल्पी का एक सूत्र दिया गया है, ये इसको आपको उत्पन्न करके बताना। तो del H minus del U, del N R T के संबंध के लिए व्युत्पन्न कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एंथैल्पी डेल एच लेते हैं और जो कि हम जानते हैं कि ऊर्जा और equal to N R T वाले समीकरण के योग को एंथैल्पी कहा जाता है। यानी कि हम सबसे पहले देखते हैं पी डेल वी, वी मतलब आयतन में परिवर्तन हो रहा है और डेल एच मतलब एंथैल्पी में परिवर्तन, ये दोनों का गुणनफल आपकी ऊर्जा के बराबर होता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं।
इन दोनों की प्रारंभिक अवस्था लेते हैं। सबसे पहले यदि आयतन में डेल एच और del V plus P del V, यानी कि डेल we का मतलब होता है आयतन, आयतन में परिवर्तन। जब आयतन में परिवर्तन होता है तो यहाँ पर हम देखा जाए कि अब द्वितीय आयतन माइनस प्रारंभिक आयतन, क्योंकि दूसरे में से पहला आयतन घट रहा है तभी तो परिवर्तन हो रहा है। अब P का अंदर हम गुणा कर देंगे तो P del V two minus P V one, यहाँ पर इतना। अब P V equal to N R T नियम इसमें लागू करते हैं कि जहाँ पर P V equal to N R T का प्रयोग कर सके। इसकी प्रारंभिक अवस्था लेते हैं पी वी, यहाँ आयतन में परिवर्तन हो रहा है और यहाँ मोलों की संख्या में, इनके जो मोल होते हैं उनकी संख्या में परिवर्तन। तो पी वन के लिए मोल वी वन हो जाएगा और we to के लिए हमारा मोल एन टू हो जाएगा। यहाँ पर हम देखते हैं एंथैल्पी में दोनों का मान हमने जहाँ we one we to है उनका मान रख दिया, यहाँ से आर टी आर टी इसका कॉमन निकाल दिया, यहाँ पर यहाँ से हमने आर टी कॉमन निकाल दिया और यहाँ पर जब एन वन और एन टू में परिवर्तन हो रहा है तो उसके लिए डेल एन हमने लिख दिया। अब ये हमारा मान पूरा का पूरा हमने प्रतिस्थापित कर दिया, इससे हमें समीकरण प्राप्त हो गया। अब आठवां वाला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित को दहन और उदासीनीकरण को समझाइए। तो दहन क्या होता है? निश्चित ताप पर किसी स्थिर दाब पर किसी यौगिक के एक मोल में ऑक्सीजन के अधिक में से पूर्ण दहन करने पर जो ऊर्जा का परिवर्तन होता है, यानी कि उसको ताप दिया जाए तो उसमें ऊर्जा की मात्रा जब बदल जाती है, आगे पीछे हो जाती है, तो वो क्या कहलाता है? दहन। इसकी रिएक्शन आपकी दी गई दहन का उपयोग। दहन के क्या क्या उपयोग होते हैं? यौगिक की संभवन उष्मा ज्ञात की जा सकती है, ईंधन का कैलोरी मान ज्ञात किया जा सकता है, भोजन का कैलोरी मान ज्ञात किया जा सकता है और यौगिक की संरचना का निर्धारण भी किया जा सकता है। अब उदासीनीकरण उष्मा क्या है? तो एक ग्राम तुल्यांक अम्ल को एक ग्राम तुल्यांक अम्ल को एक ग्राम तुल्यांक के भार के तनुकरण विलयन में उदासीन करने पर उत्पन्न उष्मा की मात्रा प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षार के, इसके लिए इसका मान डेल एच बराबर माइनस का सत्तावन जूल किलो जूल होता है। तो इस वीडियो में हमने इकाई छः कक्षा ग्यारहवीं विषय रसायन विज्ञान के प्रश्न पत्र को या प्रश्न बैंक को 2022 को कवर किया है। तो इस वीडियो, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक के माध्यम से देख सकते हैं और मैं प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। जय हिंद साथियों, अगले वीडियो में जल्द मिलते हैं हम आपको। Tata, bye bye.